पीएम मोदी की पत्नी jashodaben मध्य प्रदेश के दौरे पर हैं। पहले दिन वो इंदौर में थीं और दूसरे दिन वो उज्जैन पहुंची थी। उज्जैन में mahakal मंदिर में पहुंचकर jashodaben ने पूजा अर्चना की थी। उन्होंने नंदी के कान में मन की मुराद भी कही। इसके बाद गर्भगृह की चौखट पर मत्था टेका। मंदिर के पुजारियों ने उनका सम्मान किया। हालांकि गर्भगृह में उन्हें प्रवेश नहीं दिया गया। दरअसल mahakal मंदिर में वीआईपी श्रद्धालुओं का आना जारी है। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की धर्मपत्नी jashodaben शुक्रवार को mahakal मंदिर पहुंची। उनके साथ परिवार के और भी सदस्य मौजूद थे। उन्होंने भोग आरती के बाद मंदिर के गर्भगृह की चौखट से ही दर्शन किए। इसके बाद पुजारी ने पूजा अर्चना करवाई। उन्होंने कुछ देर नंदी हॉल में बैठकर शिव आराधना भी की। पुजारियों ने आशीर्वाद स्वरूप jashodaben को भगवान mahakal पर चढ़ा हुआ वस्त्र और पुष्प मालाएं भी दी। यह भी बता दें कि jashodaben की mahakal में गहरी आस्था है। वो पहले भी कई बार दर्शन करने mahakal पहुंच चुकी हैं। यहाँ मंदिर समिति ने उनका सम्मान भी किया। खास बात यह है कि jashodaben ने पीएम की पत्नी होने के बावजूद भी गर्भगृह में प्रवेश नहीं किया। उन्होंने नंदी हॉल और देहरी से ही पूजन किया। इस दौरान वो बैठकर mahakal की आराधना में लीन दिखाई दी। गर्भगृह की चौखट से ही mahakal का आशीर्वाद लिया। वहीं ऐसी मान्यता है कि नंदी के कान में मनोकामना कहने से मन की हर मुराद पूरी हो जाती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पत्नी jashodaben ने भी अपने मन की मुराद नंदी के कान में कही। हालांकि उन्होंने क्या कहा इसकी तो कोई जानकारी नहीं है, लेकिन कान में कुछ कहते हुए उनका वीडियो ज़रूर सामने आया है। कैसा लगा है आपको ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की बाकी खबरों के लिए FilmiBeat को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा।